हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का XPclasses में। मेरा नाम है मुकुंद। कक्षा बारह गणित के अंतर्गत हम लोग अध्याय तेरह प्रायिकता Probability की तैयारी कर रहे थे, जिसके अंतर्गत मैं आपको तेरह दशमलव एक से तेरह दशमलव चार तक कंप्लीट करा चुका हूँ। यदि आपने लास्ट वीडियो नहीं देखे हैं तो पूरा कोर्स कंप्लीट करने के लिए कक्षा बारह गणित की प्लेलिस्ट को एक बार जरूर चेकआउट कीजिएगा। वहाँ पर आपको मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज भी मिल जाएगी, उसको भी देख लीजिएगा, जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही कारगर साबित हो सकती है। यदि आप लाइव क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं तो हमारी एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर प्ले स्टोर में सर्च कीजिए XPclasses, वहाँ से भी आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको फ्री पीडीएफ नोट्स और एक डेडिकेटेड व्हाट्सअप ग्रुप भी प्रोवाइड किया जाता है, ताकि आपके जो भी डाउट हो, जो भी क्वेरी हो, उससे आप व्हाट्सएप ग्रुप की मदद से आप अपनी परेशानी को दूर कर सकते हैं सिंपली। और अगर आप पर्सनल तौर पे मुझसे मिलना चाहते हैं तो उसके लिए हमारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म के जो लिंक है, फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर, टेलीग्राम, इन सब के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। जाइए और वहाँ पर हमको फॉलो भी कर सकते हैं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट्स करना मत भूलिएगा। तो ज़्यादा देर न लगाते हुए विविध उदाहरण के बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। विविध उदाहरण और विविध प्रश्नावली बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो अच्छे से इस बात इसको हम कवर करें। विविध उदाहरण की बात कर लेते हैं, ठीक है। और उदाहरण नंबर हम पहला देखने वाले हैं, उदाहरण तैंतीस। कह रहा है आपको चार डिब्बों में रंगीन गेंदें निम्न सारणी में दर्शाए गए तरह से आवंटित की गई हैं। तो ये आपको एक सारणी दे दी है जो आप देख पा रहे हैं, ठीक है। डिब्बा दे दिया है यहाँ पर, और एक दो तीन चार डिब्बे दे दिए हैं, रंग दे दिए हैं काला, सफ़ेद, लाल और नीला करके, और हर एक डिब्बे में अलग-अलग तरीके से यहाँ पर गेंदों की संख्या को दर्शाया गया है, ठीक है। फिर एक डिब्बे को यादृच्छिक चुना गया और फिर उसमें से एक गेंद निकाली गई। सिंपल बात, यदि गेंद का रंग काला है तो यहाँ पर गेंद का रंग काला हो रहा है। इसके बाद क्या रहा है, इसकी क्या प्रायिकता है कि गेंद को डिब्बे तीन से निकाला गया है। क्या समझ में आ रहा है आपको, देख के क्या लग रहा है, कुछ याद आ रहा है? देखो विविध उदाहरण विविध प्रश्नावली बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। ये भी बात मैंने पहले आपसे समझाई है, आपको कही है कि बोर्ड एग्जाम के लिए इनको आप नज़र नज़रअंदाज नहीं कर सकते, इनको नहीं छोड़ सकते, ठीक है। अच्छा, यहाँ से आपकी मेन परीक्षा शुरू होती है कि अब आपको ये नहीं पता कि ये सवाल किस कॉन्सेप्ट पर आधारित रहेगा, लेकिन अगर आपने कॉन्सेप्ट अच्छे से तैयार किया है तो आपको पता चल जाएगा इसको हम वेज थ्योरम से लगाएंगे। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर आपको समझना है कि अलग-अलग चार डिब्बे दिए, फिर गेंद का रंग काला है पहले हो गया, इसके बाद उसकी प्रायिकता हम पूछ रहे हैं कि डिब्बा तीन से निकाला गया है, ठीक है, डिब्बा तीन से निकाला गया। तो समझिए पहले यहाँ पर हम कुल गेंद की बात कर लेते हैं, कुल गेंद, ठीक है। तो सवाल देख के ही आपको पता चलना चाहिए। कुल गेंद की बात अगर हमने कर ली तो पहले डिब्बे में डिब्बा वन, डिब्बा एक, तो डिब्बा एक में देख लीजिए तीन चार सात पाँच बारह छः अठारह गेंदें हैं। डिब्बा टू, डिब्बे टू में हमारे पास दो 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 करके आठ गेंद हो रही हैं, ठीक है। डिब्बा नंबर तीन, डिब्बे नंबर तीन में हमारे पास सात गेंद हो रही हैं और डिब्बा जो चार है भाई उसमें हमारे पास चार तीन सात एक आठ पाँच तेरह, तेरह गेंद हो रही है। सिंपल बात है इतनी, ठीक है। अब हमको क्या, अगर आपको याद होगा बेस थ्योरम जो मैंने आपको समझाई थी किस तरीके से करना है, आपके बेस थ्योरम को करने का तरीका क्या है, तो यहाँ पर हम ले लेते हैं डिब्बा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर हमारे पास चार डिब्बे हो रहे थे, एक दो तीन और चार, ठीक है। यहाँ पर हमारे पास कितने डिब्बे हो रहे थे भाई, एक दो तीन और चार। और हर एक के लिए प्रायिकता हम कितनी मानेंगे, यहाँ पर इसको मान लेते हैं E one, E two, E three, E four. अगर एक एक डिब्बे की प्रायिकता की बात करते हैं तो हर एक डिब्बे के लिए प्रायिकता one upon four, one upon four, one upon four, one upon four आती। देन हमको क्या कह रहा है, इसमें हर एक में से काला रंग निकालना है। आपको क्या करना है, काला रंग, काले रंग की गेंद निकालनी है। तो जो ए हो जाएगा वो हो जाएगा काले रंग की गेंद, ठीक है, काले रंग की गेंद। तो इसके बाद हम क्या लेंगे भाई, ए बाई ई वन लेते हैं, है ना, A by E one, simple A by E one लेते हैं। मतलब क्या कि अगर हम डिब्बे एक से, अगर हमने डिब्बे एक को चुना तब काले रंग की गेंद की प्रायिकता कितनी होगी, फिर अगर हमने डिब्बे दो को चुना तब काले रंग की गेंद की प्रायिकता कितनी होगी, इस हिसाब से, ठीक है। तो देखिए शुरुआत में ही काला रंग दिया था तीन दो एक चार करके, तो A by probability of A by E one, तो तीन बटे अठारह आएगा। यानी कि अगर हम यहाँ पर बात करें तो इसको थोड़ा सा मैं इरेज कर देता हूँ, इसको ऊपर लिख लेंगे, ठीक है। इस चीज़ को हम यहाँ पर लिख लेते हैं, एक काम करते हैं कुल गेंद करके इस तरीके से लिख लेते हैं, कुल गेंद, ठीक है। सो डिब्बा वन, डिब्बा एक में बस हो रहा था अठारह, डिब्बा टू, डिब्बा टू में कितना हो गया था आठ, डिब्बा थ्री इसमें हमारे पास हो गई थी कितनी, तीन दो पाँच दो सात, और डिब्बा चार में हमारे पास तेरह हो रही थी, है ना, हाँ सही। सो तीन बटे अठारह कर रहे हैं, तीन बटे अठारह यानी एक बटे छः। इसके बाद probability of A by E two करें तो दूसरे में दो थे और आउट ऑफ एट दो काली गेंदें कितने में, आठ में, तो वन अपॉन फोर हो जाएगा। Then probability of A by E three, so सात बटे नहीं, इसमें कितनी गेंदें थी भाई, एक थी, ए वन अपॉन सेवन हो जाएगा, one upon seven. Then probability of A by E four, so इसमें हमारे पास थी चार बटे तेरह करके, चार बटे तेरह, सिंपल, ठीक है। अब आप क्या कह रहे हैं कि काले रंग की गेंद आपने चुन ली है और वो डिब्बे तीन से निकली हो, यानी ई थ्री बाई ए निकालना है, अभीष्ट प्रायिकता, अभीष्ट प्रायिकता। देखो अगर जिसने सापेक्ष प्रायिकता अच्छे से पढ़ी उसमें क्या होता है, जो हमें चीज़ ज्ञात है उसको नीचे रखते हैं। तो हमें ज्ञात क्या है, हम यहाँ पर ये कह रहे हैं कि यदि गेंद का रंग काला है, यदि गेंद का रंग काला है तो ये हमें ज्ञात हो गया। इसकी क्या प्रायिकता है कि डिब्बा तीन से निकाली गई है, तो हमें ये ज्ञात करना है, यानी काले रंग की गेंद होने की होना हमें ये ज्ञात है, ठीक है। और जो चीज़ ज्ञात होती है उसको हम कहाँ रखते हैं, नीचे रखते हैं, यानी हमें ए ज्ञात है। जब हमें ए ज्ञात है तो ए को नीचे रखेंगे, ई थ्री के लिए हमें डिब्बे तीन के लिए निकालना है तो ई थ्री को हम ऊपर रखेंगे, सिंपल बात है। यानी हम प्रायिकता निकालने वाले हैं ई थ्री बाई ए। तो इस आधार पर हम फॉर्मूला क्या बनाएंगे, P E three P A by E three, ठीक है, अपॉन करके सबके लिए ले लेंगे P E one P A by E one plus P E two P A by E two plus P E three P A by E three P E four P E by E four A by E four A by E four, ठीक है, ए बाई ई फोर, इस तरीके से ले रहे हैं, ठीक है। सो यहाँ पर हम सिंपल वैल्यू रख देंगे, हर एक E one E two E three E four के लिए वन अपॉन फोर हो रही थी वैल्यू, यहाँ पर वन अपॉन फोर वैल्यू थी, into A by E three कितना था, वन अपॉन सेवन था। Then यहाँ पर वन अपॉन फोर इंटू और ये हो रहा था वन अपॉन सिक्स करके, वन अपॉन फोर, ये हो रहा था वन अपॉन फोर करके, है ना, one upon six one upon four, then one upon four one upon seven one upon four into four upon thirteen. अच्छा वन अपॉन फोर कॉमन है, निकाल देंगे, so one upon four into one upon seven, upon में वन अपॉन फोर कॉमन है, यहाँ one upon six one upon four one upon seven one upon thirteen, ठीक है। तो सिंपली हमने यहाँ पर वन अपॉन फोर से वन अपॉन फोर कैंसिल कर दिया। अभी यहाँ तो इसमें हम एलसीएम लेते हैं, ठीक है। तो ये वन अपॉन सेवन और यहाँ पर छः और चार के लिए एलसीएम हो जाएगा बारह, बारह गुणे सात गुणे तेरह करते हैं तो यहाँ से हमारे पास एलसीएम आ जाएगा वन जीरो नाइन टू का, ठीक है। इतना हमारे पास एलसीएम आ रहा है, बारह गुणे सात गुणे तेरह करते हैं तो बारह गुणे तेरह करते हैं तो एक सौ छप्पन आता है। देन एक सौ छप्पन में अगर हम सात का गुणा करेंगे तो वन जीरो नाइन टू आ जाएगा। अब अगर हमने सिक्स से इसको भाग दिया तो छः कम छः, चार बज जाएगा, आठ अड़तालीस हो जाएगा, दो बार में एक सौ बयासी आ जाएगा कुल मिलाकर, ठीक है। फिर हम चार से अगर हम डिवाइड करते हैं तो चार से दो बार में जाएगा, दो बचेगा, सात बार में अट्ठाईस हो जाएगा, तीन बार में टू सेवेंटी थ्री कुल मिलाकर आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, सात से अगर डिवाइड किया आपने तो एक बार में जाएगा, देन तीन बचेगा, पाँच बार में जाएगा, देन हमारे पास चार बज जाएगा तो वन फिफ्टी सिक्स आ जाएगा कुल मिलाकर, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़, यहाँ ध्यान चार लिखना है, यहाँ पर चार बटे तेरह था ना हमारे पास, हाँ ध्यान दीजिए, यहाँ पर हमारे पास चार बटे तेरह था, ये नहीं ध्यान दिया। सो देन तेरह का अगर हमने डिवाइड किया तो तेरह से एट्टी आठ बार में जाएगा ये आपका, ठीक है, और एक सौ चार और पाँच बज जाएगा तो तेरह चौको हाँ बावन, तो एट्टी फोर हो जाएगा। देन हम अगर एट्टी फोर आया तो अगर फोर का मल्टीप्लाई किया तो ये कितना हो जाएगा, थ्री थ्री सिक्स हो जाएगा, ठीक है। एट्टी फोर में अगर हम अगर हम फोर का मल्टीप्लाई करते हैं तो सोलह बत्तीस एक तैंतीस, ठीक है। तो ये कुल मिलाकर इतना हो रहा है यहाँ पर इस हिसाब से। और फिर अगर हम इसको जोड़ते हैं तो अगर हमने जोड़ा so one upon seven upon add करने पर ये हो जाएगा nine four seven upon one zero nine two, ठीक है। इसको पलट लेते हैं, one upon seven multiply one zero nine two upon nine four seven, seven का सिंपली मल्टीप्लाई कर लीजिए one zero nine two upon seven का मल्टीप्लाई करने पर ये हो रहा है सिक्स सिक्स टू नाइन, और हम यहाँ से भाग देते हैं तो probability of E three by A का जो मान आ जाता है पॉइंट वन सिक्स फाइव, ये आंसर हमारे पास सिंपली आ जाएगा। आगे बात करें उदाहरण नंबर चौंतीस की, तो हमसे कह रहा है कि द्विपद बंटन बी का माध्य ज्ञात कीजिए, ठीक है। सो हमारे पास द्विपद बंटन, द्विपद बंटन दे रखा है बी फोर वन थ्री, तो आपको याद होगा बी के साथ क्या होता है, एन और पी की वैल्यू दी होती है। सो इस आधार पर इसलिए एन का मान हो जाएगा हमारे पास फोर और पी की वैल्यू हो जाएगी वन अपॉन थ्री, ठीक है। अच्छा, एन का मान फोर हो गया तो इस आधार पे आप क्या कहेंगे भाई, एक्स की वैल्यू क्या होगी, यादृच्छिक चर होंगे zero one two three and four, इसके लिए निकालेंगे। और यहाँ से अगर हम क्यू का मान निकालें तो क्यू होता है वन माइनस पी करके, और यहाँ से अच्छा एक्स की वैल्यू कह दीजिए, इसी को आर की वैल्यू कह देते, कोई फर्क नहीं पड़ता, तो वन माइनस पी करके हो जाएगा, वन माइनस पी की value one upon three, so यहाँ पर टू अपॉन थ्री मिल जाएगी, ठीक है। सो अब अब यहाँ से हम हर एक के लिए निकालेंगे बर्नौली सूत्र से, ठीक है, बर्नौली सूत्र, बर्नौली सूत्र, ठीक है। तो एन सी आर पी की पावर आर क्यू की पावर एन माइनस आर ये रखते हैं। देन Probability ऑफ एक्स बराबर जीरो कह लो या आर बराबर जीरो कह लो, ठीक है। सो आर बराबर जीरो, ठीक है, एक्स को हम इस तरीके से ले लेते हैं, एक्स कह लो या स्मॉल आर कह लो, ठीक है, अभी ठीक है। और यहाँ पर अगर हम रखेंगे तो four C zero, then P का मान कितना है भाई, वन अपॉन थ्री की power zero and two upon three की पावर फोर माइनस जीरो, इतना मिलेगा। सो फोर सी जीरो का मान वन, पावर अगर जीरो है तो one, then two upon three की power four, two upon three की पावर फोर, यानी कि सोलह बटे इक्यासी हो जाएगा। फिर Probability ऑफ आर बराबर वन के लिए अगर हमने बात की तो four C one, one upon three की power one, two upon three की पावर फोर माइनस वन करके फोर सी वन की वैल्यू फोर हो जाएगी, वन अपॉन थ्री मिलेगा। देन टू अपॉन थ्री की पावर थ्री हो रही है तो एट अपॉन ट्वेंटी सेवन, ठीक है, तो आठ चौको बत्तीस बटे इक्यासी मिलेगा, ठीक है। देन Probability ऑफ आर बराबर टू रखा तो four C two one upon three की power two, two upon three, ठीक है, सो टू अपॉन थ्री की पावर फोर माइनस टू करके फोर सी टू है तो फोर थ्री टू वन और वन अपॉन नाइन इन टू का टू अपॉन थ्री की पावर टू हो रहा तो ये हो जाएगा फोर अपॉन नाइन करके। अच्छा जी, यहाँ से क्या क्या कट सकता है अगर हम बात करें काटने के लिए, इसमें कैंसिल हो सकता है दो से चार दो बार में, तीन से तीन तीन बार में, ठीक है। अच्छा, ऊपर बच रहा है एट और नीचे अपॉन में बच रहा है हमारे पास ट्वेंटी सेवन, ठीक है। अच्छा, एक काम करते हैं, नीचे अपॉन में जो तीन है उसको ना भी काटें क्योंकि अपॉन में एट्टी वन अगर लेके चलते हैं, ठीक है, समझना मेरी बात को, अगर हम अपॉन में एट्टी वन लेके चलते हैं तो कुछ नहीं कीजिए, ऊपर नीचे तीन का गुणा करते हैं तो आठ तीन चौबीस बटे इक्यासी, ये भी लेके चल सकते हैं हम, ठीक है। सिंपली हम क्योंकि अपॉन में जो है वो एट्टी वन लेके सब में चल रहे हैं। सो पी आर बराबर अगर हमने थ्री लिया, four C three one upon three की power two, two upon three की पावर फोर माइनस थ्री करके फोर सी थ्री की वैल्यू कितनी आएगी, फोर आएगी। देन वन अपॉन यहाँ पर थ्री आएगा भाई, यहाँ पर वैल्यू जो है वो थ्री रहेगी। So one upon twenty seven upon में टू अपॉन थ्री रहेगा मान, चार दूनी आठ और एट्टी वन। अब यहाँ पर इस तरीके से आ जाएगा। देन Probability ऑफ आर बराबर फोर किया अगर हमने, सो यहाँ पर कितना बचना है, अगर हम बात करते हैं तो four C four one upon three की power four and two upon three की पावर फोर माइनस फोर, तो फोर सी फोर का मान वन हो जाएगा, वन अपॉन एट्टी वन आएगा। देन यहाँ पर भी वैल्यू वन होगी, सो वन अपॉन एट्टी वन, ठीक है। तो ये आ गई यहाँ। अब हम इसका बनाएंगे Probability डिस्ट्रीब्यूशन।
Probability distribution. So probability distribution में एक्स, ठीक है, और यहाँ पर पी एक्स, ठीक है। So zero one two three and four करके, so zero one two three and four, four की value one upon eighty one और थ्री की value eight upon eighty one, two की value twenty four upon eighty one and बत्तीस बट्टे इक्यासी, सोलह बट्टे इक्यासी, बत्तीस बटे इक्यासी एंड सोलह बट्टे इक्यासी, ठीक है। अब हम इसका माध्य निकालना है, मीन, ठीक है। सो क्या होता है फॉर्मूला, म्यू बराबर होता है हमारे पास कि sigma I equal to one से लेके N X I P I करके। सो यहाँ से हम सिंपली बोल देंगे कि म्यू बराबर जीरो गुणे सोलह बटे इक्यासी प्लस एक गुणे बत्तीस बटे इक्यासी प्लस दो गुणे चौबीस बटे इक्यासी प्लस तीन गुणे आठ बटे इक्यासी प्लस चार गुणे एक बटे इक्यासी। तो जीरो वाला सिस्टम हटा देंगे, ये बचेगा बत्तीस बटे इक्यासी, अड़तालीस बटे इक्यासी, आठ तीन चौबीस बटे इक्यासी एंड चार बटे इक्यासी। तो एलसीएम एट्टी वन होने वाला है सिंपली, ठीक है। सो यहाँ पर बत्तीस अड़तालीस, अच्छा बत्तीस अड़तालीस कितना हो जाएगा, अस्सी हो जाएगा, अस्सी और चौबीस एक सौ चार हो जाएगा और चार मिल के एक सौ आठ आ जाएगा, ठीक है। सो एक सौ आठ बटे इक्यासी, एक सौ आठ बटे इक्यासी, और ये जो चीज़ है वो नौ से कट जाएगी, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह और नौ से ये नौ बार में जाएगा, देन तीन से काट सकते हैं, है ना, तो ये ट्वेंटी सेवन से कट जाएगा एक्चुअली में, तो तीन से आएगा तीन चौको बारह और तीन से तीन बार में, तो फोर अपॉन थ्री आंसर जो माध्य का हमसे पूछ रहा था, म्यू बराबर फोर अपॉन थ्री, ये आंसर भाई हो जाएगा सिंपली, ठीक है। तो अच्छे से समझ लेना, कैलकुलेशन थोड़ी सी है लेकिन इतनी भी हार्ड नहीं है कैलकुलेशन, बहुत ज़्यादा कठिन हो, आसानी से आप निकाल सकते हैं। उदाहरण नंबर पैंतीस की बात कर लेते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है भाई, लिख लो, स्टार बना लो जो करना है, मोस्ट इंपोर्टेंट सवाल है, बढ़िया सवाल है, अच्छा सवाल है। सवाल है आपसे, एक निशानेबाज की लक्ष्य भेदने की प्रायिकता तीन बटे चार है, तो लक्ष्य भेदने की प्रायिकता तीन बटे चार दी थी, इसको हम सफलता मान लेंगे और लक्ष्य ना भेदने के लिए हम निकाल लेंगे, ठीक है। वह कम से कम कितनी बार गोली चलाए, माना एन बार गोली चलाता है, कि लक्ष्य को कम से कम एक बार भेदने की प्रायिकता पॉइंट नाइन नाइन से अधिक हो। अब सवाल को समझिए, माना निशानेबाज, ठीक है, माना निशानेबाज, ठीक है, निशानेबाज एन बार गोली चलाता है, एन बार गोली चलाता है, सिंपली माना निशानेबाज एन बार गोली चला रहा है। अब प्रायिकता आपको कह रहा है तीन बटे चार गोली लक्ष्य भेदने की, निशाना लगता है, सो पी सफलता लक्ष्य भेदना, लक्ष्य भेदना, इसके लिए दे रहा है तीन बटे चार। क्यू असफलता, लक्ष्य नहीं भेदना, so simply one minus P करके one minus three upon four which is one upon four, इतना हो जाएगा। और एंड वो कह रहा है कि कम से कम एक बार भेदने की प्रायिकता, ठीक है, सो Probability और कम से कम एक बार लक्ष्य भेदना, कम से कम एक बार लक्ष्य भेदना, कम से कम एक बार लक्ष्य भेदना कह रहा है पॉइंट नाइन नाइन से अधिक है, यानी greater than point nine nine, ठीक है। अच्छा, कम से कम का अर्थ क्या होता है भाई? कम से कम का अर्थ होता है कि आपको एक तो लेना ही लेना, और एक से कहाँ तक जाएंगे, एन तक जाएंगे, यानी greater than equal to one तक की बात कर रहा है। Probability of R greater than equal to one greater than point nine nine. अब समझो आर की वैल्यू हम एक रखेंगे, दो रखेंगे, तीन रखेंगे, यहाँ पर इसका मतलब समझिएगा, इसका मतलब क्या है, R greater than equal to one का मतलब क्या हो रहा है, P one P two P three, या फिर इसको ऐसे ले लेंगे P one P two P three P four P five and so on, कहाँ तक जाएगी ये गाड़ी, पी एन तक जाएगी, greater than equal to zero point, greater than, greater than point nine nine, इतना कह रहा है। अच्छा, इसमें क्या कमी है, देखो मैंने आपको इस तरीके से समझाया कई बार कि प्रायिकताओं बंटन में प्रायिकताओं का योग जो होता है वो वन होता है। इसमें क्या कमी है, इसमें जीरो की कमी, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, टोटल को वन माइनस पी जीरो लिख सकते हैं, लिख सकते हैं नहीं, greater than point nine nine ऐसा ले लेंगे। अब यहाँ पर हम वैल्यू आसानी से रख सकते हैं, so one minus N C R P की पावर आर क्यू की power N minus R greater than point nine nine. अब इसमें वैल्यू अगर रखें वन माइनस एन का मान एन, आर का मान हमें रखना है जीरो, और P की वैल्यू थी थ्री अपॉन फोर की, की पावर जीरो एंड Q का मान हो जाएगा वन अपॉन फोर की power n minus zero greater than point nine nine, ठीक है। अच्छा जी, अब क्या करो, एक को अगर हमने पक्षांतर कर लिया सो माइनस एन सी जीरो का मान हो जाएगा एन, है ना, N C zero, N C zero, और यहाँ पर वैल्यू बची एन सी जीरो का मान तो यहाँ पर कर सकते हैं वन, पहली बात तो one into one into one upon four की पावर एन और greater than point nine nine minus का वन, ठीक है। अगर हमने पूरे में माइनस का मल्टीप्लाई कर दिया तो जो आपका इनइक्वलिटीज है, असमिका, वो चेंज हो जाती है, ये आपने पढ़ रखा है, ठीक है। तो ग्रेटर देन का हम लेस देन कर देंगे, ये हो जाएगा वन अपन पूरे में माइनस का गुणा करने पर ग्रेटर देन था, अब हो जाएगा लेस देन, और ये हो जाएगा one minus point nine nine इस तरीके से। सो वन अपॉन फोर की पावर एन लेस देन, अच्छा वन में से ये आएगा ये तो जीरो पॉइंट जीरो वन बचेगा, और इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन फोर की पावर एन और लेस देन आ, कितना कि वन अपॉन हंड्रेड, इस तरीके से। अब अगर हमने इसको पलटा, समझना ये है हमारा कितना वन अपॉन फोर की पावर एन और less than one upon hundred. अभी इसमें कैची गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास हंड्रेड लेस देन फोर की पावर एन, यानी हम इसको कैसे ले सकते हैं, फोर की power n greater than hundred. अब एन का मान हम क्या रखें ताकि इसकी वैल्यू सौ से बड़ी हो जाए, ठीक है, न्यूनतम कम से कम एन का मान हम क्या रखें ताकि फोर की जो वैल्यू है वो जो सौ से है वो बड़ी हो जाए। तो अगर हमने एन का मान तीन रखा तो चार की पावर तीन चौंसठ होता है, तो हमें कम से कम, अतः एन का मान न्यूनतम फोर होगा, ठीक है। तो अतः निशानेबाजी को कम से कम चार बार गोली चलानी पड़ेगी, ठीक है। यहाँ पर हम लिख लेते हैं, इसलिए यहाँ पर कह देंगे अतः निशानेबाज को, निशानेबाज को कम से कम चार बार गोली चलानी होगी। अब मुझे बहुत अच्छे से आइडिया है कि बहुत से स्टूडेंट कहेंगे सर थोड़ा सा भी कभी इस सवाल में मेरे हिसाब से कमी लग रही है, ठीक है। तो मैं उनसे कहूँगा कि एक बार अच्छे से रिपीट करके सुन लेना मैंने क्या बोला। सवाल देखो, सवाल बहुत अच्छा है, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं। एक बार हम एक बार फिर से सवाल को अगर रिपीट करना चाहें तो आप देख सकते हैं। कम से कम एक बार लक्ष्य भेदने के लिए कह रहा था कि जो कि पॉइंट नाइन नाइन से अधिक है, यानी ग्रेटर देन लगा देंगे, इसमें कोई समस्या नहीं होनी चाहिए ना। देखो कम से कम एक, कम से कम एक बार लक्ष्य भेदने की प्रायिकता, ठीक है, कम से कम एक बार लक्ष्य भेदने की प्रायिकता ये लिख ली, पॉइंट नाइन नाइन से अधिक हो यानी greater than point nine nine ले ली, ठीक है। अच्छा, कम से कम एक बार लक्ष्य भेदने के लिए हम क्या कहेंगे कि R greater than equal to one. अरे भाई कम से कम का मतलब क्या होता है, कम से कम एक कह रहा है तो कम से कम एक का मतलब एक बार, और अधिक से अधिक कहाँ तक भाई एन बार लेंगे, क्योंकि हमें एन की वैल्यू ही निकालने के लिए कह रहा है। तो इसका मतलब ये हो गया कि R greater than equal to one. अच्छा, R greater than equal to one का मतलब P one P two P three करके कहाँ तक, पी एन तक, और ये हमारा greater than point nine nine चलता रहेगा। अच्छा, ये मैंने आपको बता रखा है कि प्रायिकता बंटन में प्रायिकताओं का योग एक होता है, और इस तरीके का सिस्टम हम पहले भी कर चुके हैं। अगर ये चीज़ दे रखी है तो हम क्या कर देंगे सिंपली कि वन माइनस, इसमें क्या नहीं है, जीरो नहीं, तो वन माइनस पी जीरो ले लिया, greater than point nine nine, ये हमारा चलता रहेगा। अच्छा, पी जीरो में हमने फॉर्मूला लगाया बर्नौली सूत्र, सो एन की जगह एन रहेगा, आर की जगह जीरो रहे हो जाएगा और आर की जगह हमने हमने जीरो कर दिया, पी की वैल्यू तीन बटे चार रख दी, क्यू का मान वन अपॉइंट फोर रख दिया और एन माइनस जीरो कर दिया। इतनी बात हो गई। एन सी, अच्छा एक का हमने क्या किया, पक्षांतर कर लिया। एक को अगर मैंने उस तरफ पक्षांतर कर लिया तो ये माइनस का एन सी जीरो का मान वन, पावर जीरो है तो वो हो जाएगा वन और ये हो जाएगा वन अपॉइंट फोर की पावर एन और greater than point nine nine minus one. अब आप पूरे में देख रहे थे माइनस का अगर हमने गुणा कराया, पूरे में माइनस का गुणा कराया, तो ये ध्यान रखिएगा कि अगर माइनस का हम गुणा कराते हैं तो इनइक्वलिटी जो असमिका होती है वो क्या हो जाती है, बदल जाती है। तो ग्रेटर देन का हम ले लेंगे लेस देन, ठीक है। सो वन अपॉन फोर की पावर एन लेस देन, अब ये जो माइनस का एक था ये हो जाएगा प्लस का, और जो point nine point nine nine था ये हो जाएगा माइनस का, तो one minus point nine nine, इतनी बात क्लियर होनी चाहिए। अब वन अपॉन फोर की पावर एन और लेस देन वन में से हमने सब्ट्रैक्ट किया, घटाया, तो point nine nine point one point zero one आ जाएगा। One minus point nine nine, one minus point nine nine, so zero point zero one, okay. और दशमलव हटाएंगे तो वन अपॉन हंड्रेड हो जाएगा। इसको हम कर सकते हैं वन अपॉन फोर की पावर एन और one upon hundred less than चल रहा था। फिर यहाँ पर हमने सिंपली क्या कर लिया, देख पा रहे हैं आप, यहाँ पर हमने कैंची गुणा किया, इसको ऊपर ले गए और इसको यहाँ ले गए, तो कैंची गुणा कर दिया, ठीक है। अच्छा, जिस तरफ फोर की पावर एन है उस तरफ मुंह खुला है ना, तो अगर हमने फोर की पावर एन को इस तरफ लिया तो ग्रेटर देन फोर की पावर ग्रेटर देन हंड्रेड रहेगा, बात समझे। अब हमको ऐसी वैल्यू चाहिए ताकि ये इनइक्वलिटी, जो इनइक्वलिटी ये आप देख रहे हैं, ये संतुष्ट रहे और एन का आपको न्यूनतम मान रखना है। तो फोर की पावर एन ग्रेटर देन अगर हंड्रेड है तो अगर आपने एन का मान देखो, एन का मान जीरो नहीं रखोगे, क्यों? क्योंकि कम से कम कुछ ना कुछ तो वो निशानेबाज गोली चलाएगा ना। अगर उसने गोली ही नहीं चलाई तो फिर वो सवाल नहीं बना, तो एन का मान जीरो नहीं हो सकता है, ठीक है। देन आपका मान एन का मान वन रख सकते हो, टू रख सकते हो, थ्री रख सकते हो, फोर रख सकते हो, एंड सो ऑन, ठीक है। तो अगर आपने फोर का मान, एन का मान वन रखा ग्रेटर देन हंड्रेड, क्या ये बात सही है? नहीं है सही। अगर आपने फोर का मान टू रखा जो कि होगा सोलह ग्रेटर देन हंड्रेड, ये भी बात सही नहीं है। अगर आपने फोर का मान थ्री रखा जो कि होगा चौंसठ ग्रेटर देन हंड्रेड, ये भी बात सही नहीं है। फोर की वैल्यू फोर रखने पर हमें टू फिफ्टी सिक्स मिलता है ग्रेटर देन हंड्रेड, तो ये हो जाएगा न्यूनतम के लिए दो सौ छप्पन बड़ा है सौ से, तो ये बात कहानी हमारी सही हो जाएगी। तो इसीलिए एन का मान न्यूनतम कितना होगा, चार हो जाएगा। अतः निशानेबाज को कम से कम चार बार गोली चलानी होगी। समझ गए होंगे अब अच्छी तरीके से। उदाहरण नंबर छत्तीस की बात करते हैं। ये भी अच्छा सवाल है, इंपॉर्टेंट सवाल है, जरा ध्यान दीजिएगा सवाल में हो क्या रहा है, किस प्रकार से दिया है कि ए और बी बारी बारी से एक पासे को उछालते हैं जब तक कि उनमें से कोई एक पासे पर छः प्राप्त कर खेल को जीत नहीं लेता। यदि ए खेल को शुरू करे तो उनके जीतने की क्रमशः प्रायिकता ज्ञात कीजिए। सवाल बहुत ही अच्छा है, इंपॉर्टेंट है, बढ़िया स्टार स्टार मार्क कर लेना और इंपॉर्टेंट सवाल है, अच्छे से समझ लेना क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, बढ़िया सवाल है, ठीक है। सो अब यहाँ पर यह कि छः आ जाता है तो जीत जाते हैं और छः नहीं आता तो हम खेल को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। सो पी सफलता हमने ले ली, छः आना, ठीक है, और छः आने की प्रायिकता कितनी होगी, वन अपॉइंट सिक्स होगी। क्यू असफलता अगर हम बात करें तो छः नहीं आना और छः नहीं आने के लिए हो जाएगा फाइव अपॉन सिक्स। सिंपल बात है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपको। देन ए को, ए जो है वो खेल शुरू करता है। अब हम ये मानते हैं कि ए, अगर ए ने खेल शुरू किया और पहली ही चाल में, पहली ही चाल में हम ए के लिए अभी बात कर रहे हैं, ठीक है, बी की बात हम सिंपल बाद में कर सकते हैं क्योंकि बी की प्रायिकता हम निकाल सकते हैं, बी की प्रायिकता वन माइनस ए करके निकाल लेंगे, ठीक है। तो अभी हम पहले ए की बात कर रहे हैं। देखो अगर ए ने पहली बार में चला तो पहली चाल में ए अगर जीत जाए, यानी पहली चाल में ए जीत जाता है, पहली चाल में छः आ जाता है, तो पहली चाल में ए का जीतना, ठीक है, इसकी हम प्रायिकता की बात कर रहे हैं ना, सो यहाँ पर पी ए इस तरीके से ले सकते हैं, ठीक है। तो पहली चाल में ए का जीतना कितना हो जाएगा भाई, वन अपॉन सिक्स कहलाएगा। अब दूसरी चाल जो चलेगा वो बी चलेगा, ठीक है, दूसरी चाल चलेगा बी। मान लो अगर ये हो जाए कि पहली चाल में ए नहीं जीता और दूसरी चाल बी नहीं चली तो दूसरी चाल में बी नहीं जीता, अब तीसरी चाल कौन चलेगा, तीसरी चाल ए चलेगा। सो Probability ऑफ ए तीसरी चाल में, तीसरी चाल में, या फिर इसको ऐसे लिखो, ये पी ए मत लो अभी, ठीक है, पहली चाल में ए का जीतना, तीसरी चाल में ए का जीतना, ऐसे लेते हैं, ठीक है। तीसरी चाल में, चाल में ए का जीतना। अब तीसरी चाल में ए का जीतना आप समझ रहे हैं भाई, पहली चाल में ए नहीं जीता तो नहीं जीतने के लिए पाँच बटे छः, देन दूसरी चाल में ए बी, बी नहीं जीतेगा क्योंकि दूसरी चाल किसको मिलेगी, बी को, तो दूसरी चाल में बी नहीं जीता तो फाइव पॉइंट सिक्स, देन तीसरी चाल में ए जीत गया तो वन अपॉइंट सिक्स, ठीक है। अब चौथी चाल कौन चलेगा, बी चलेगा, तो पांचवी चाल चलेगा ए। पांचवी चाल में, पांचवी चाल में ए का जीतना, बात समझ रहे हैं? तो पांचवी चाल के लिए क्या होगा, पहली चार चाल में कोई नहीं जीता, यानी five upon six, five upon six, five upon six, five upon six. पहली चाल में कोई नहीं जीता, पहले ए ने चली तो ए नहीं जीता, बी ने चली बी नहीं जीता, ए ने चला फिर ए नहीं जीता, बी ने चला फिर बी नहीं जीता, देन ए ने चला तो वन अपॉन सिक्स करके ए पांचवी चाल में जीत गया, इस तरीके से, ठीक है। एंड सो ऑन, ये गाड़ी आपकी इस यूँ ही चलती रहेगी, ठीक है। एक जब हम कर, एक किसी कंक्लूजन पर नहीं पहुँच पाते हैं तो अतः ए के जीतने की प्रायिकता, ए के जीतने की प्रायिकता, ठीक है। हमसे पूछ क्या रहा था, तो उनके जीतने की, ए और बी दोनों की निकालना है। ए के जीतने की प्रायिकता क्या होगी, इन सबको हमको ऐड करना है, ठीक है। ऐड क्यों करना है, देखो कंडीशन के लिए क्या हो सकता है, ये हो सकता है या फिर ये हो सकता है या फिर ये हो सकता है, या चल रहा ना, या का मतलब क्या होता है, ऐड करना होता है, है ना। सो हम ऐड कर लेंगे simply one upon six plus five upon six की power two into one upon six plus five upon six की power four into one upon six और plus dot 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 dot. तो ये आपका एक गुणोत्तर श्रेणी हो रहा है जी जी पी, ठीक है। और जी पी में हम ये इसको याद रखना, जी पी में A plus A R plus A R square plus dot dot dot, तो अनंत श्रेणी का योग, क्योंकि अनंत श्रेणी का योग, अनंत श्रेणी का जो फॉर्मूला होता है योग कितना होता है, A upon one minus R, A upon one minus R, formula हमारे पास ये होता है, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पर आप देख लीजिए कि जो ए की वैल्यू है, प्रथम पद कितना रखना है, प्रथम पद रखना है वन अपॉन सिक्स, और आर की वैल्यू हो जाएगी फाइव अपॉन सिक्स की पावर टू, ठीक है। आर की वैल्यू हो जाएगी फाइव अपॉन सिक्स की पावर टू, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व कर लेंगे। सो ए की value one upon six upon one minus R की वैल्यू फाइव अपॉन सिक्स की पावर टू, तो यहाँ से हमें मिल जाएगा one upon six upon one minus twenty five upon thirty six. LCM ले लेंगे भाई, one upon six upon thirty six minus twenty five upon thirty six. Then इसको हम पलटते हैं, वन अपॉन सिक्स मल्टीप्लाई हो जाएगा इलेवन, छत्तीस ऊपर जाएगा, इलेवन नीचे आएगा, छः बार में कट जाएगा। सो Probability ऑफ ए हमारे पास कितना आ जाएगा, सिक्स अपॉन इलेवन। ए के जीतने की प्रायिकता छः बटे ग्यारह और पी बी, पी बी कहलाएगा one minus P A simply, so one minus six upon eleven करके हमारे पास आ जाएगा पी बी कितना आ जाएगा, five upon eleven, five upon eleven. सवाल सरल था, इंपॉर्टेंट था, इस तरीके से लगा देंगे, ठीक है। ये पी ए हो गया, ये पी बी हो गया, ठीक है। आगे बात करते हैं और हमको उदाहरण नंबर सैंतीस पढ़ना है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। देखो मैंने पहले भी आपसे कह रखा कि विविध उदाहरण विविध प्रश्नावली के सवाल इंपॉर्टेंट होते हैं। ये भी सवाल आया हुआ सवाल है, इंपॉर्टेंट सवाल है, जरा ध्यानपूर्वक समझिएगा और सवाल समझ के ही आपको पता चल जाएगा कि हमें कॉन्सेप्ट कौन सा लगाना है। यदि एक मशीन समुचित ढंग से स्थापित की जाती है तो यह नब्बे परसेंट स्वीकार योग्य वस्तु उत्पादित करती है। यदि यह समुचित ढंग से स्थापित नहीं कर हो की जाती है तो यह मात्र चालीस परसेंट स्वीकार वस्तु बनाती है। पूर्व अनुभव यह दर्शाता है कि मशीन स्थापन अस्सी परसेंट समुचित ढंग से स्थापित होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। अब सवाल को देख के आपको क्या समझ में आ रहा है, कुछ आइडिया मिल रहा है कि किस तरीके के सवाल? भाई देखो इस तरीके के सवाल हमने बेस थ्योरम में लगाए हैं कि नहीं, ठीक है, बाकी सारी जो चीज़ें थी उसमें तो सीधे सीधे हमें जानकारी दी हो जाती, दी होती थी। इस तरीके के जो सवाल होते थे वो आपको बेस थ्योरम में देखने को मिलते थे। याद कर लीजिए, ध्यान दे लीजिए, अगर आपको एक आइडिया है तो ये आपको समझ में आ जाएगा। अब है क्या भाई, मशीन है हमारे पास। क्या है एक चीज़ हमारे पास, सिंपली मशीन है। ठीक, अब मशीन का होता क्या है, मशीन का स्थापन होता है। ठीक है, दो चीज़ें हो रही हैं यहाँ पर, मशीन स्थापित होती है और स्थापित नहीं हो पाती है। ठीक है, मशीन सही से स्थापित हुई, मशीन सही से स्थापित हुई और मशीन सही से स्थापित नहीं हुई, मशीन सही से स्थापित नहीं हुई। यानी यहाँ पर हम सिंपली कह रहे हैं ई वन और यहाँ पर सिंपली कह रहे हैं ई टू। ठीक है, अब आपको सवाल में क्या कह रहा है भाई कि यदि यह समुचित ढंग से स्थापित नहीं की जाती है तो यह मात्र चालीस परसेंट स्वीकार वस्तु बनाती है। ठीक है, कि पूर्व अनुभव यहाँ पर दिया है भाई, पूर्व अनुभव यह बताता है कि मशीन स्थापन 80 परसेंट समुचित ढंग से स्थापित होना। ठीक है, मशीन स्थापन 80 परसेंट समुचित ढंग से स्थापित होना, यानी कि 80 परसेंट वो अच्छे से स्थापित हो जाती है। तो यहाँ पर सिंपली हमको दे रहा है 80 परसेंट, तो यहाँ पर हो जाएगा 20 परसेंट। सिंपल बात है। देन वो कह रहा है कि स्वीकार योग्य वस्तु, तो यहाँ पर हमने ए के लिए मान लिया स्वीकार योग्य वस्तु, स्वीकार योग्य वस्तु की बात कर रहा है। सो अगर वो पहली मशीन से निकालें, ठीक है, तो Probability ऑफ पहली मशीन के लिए ए बाई ई वन, हमें ज्ञात है पहली मशीन से निकाल रहे हैं स्वीकार योग्य वस्तु, तो अगर हमने जो चीज़ ज्ञात है यानी ई वन ज्ञात है उसको नीचे रखेंगे और स्वीकार योग्य वस्तु की बात करें। और यहाँ पर सवाल में देखो आ, हमसे कह रहा है कि यदि आ, यह पूर्व अनुभव ये बताते हैं, ठीक है, इसमें मैंने शायद यदि एक निश्चित स्थापन के बाद मशीन, मैंने थोड़ा सा सवाल को छोड़ दिया है, सवाल देख लीजिए। पूर्व अनुभव यह दर्शाता है कि मशीन स्थापन 80 परसेंट समुचित है, ये यहाँ तक हो गया था। यदि हाँ, मैंने सवाल को थोड़ा सा मिस कर दिया है, और थोड़ा सा आप किताब में देख लीजिएगा, एक बार मैं किताब से आपको सवाल देख लेता हूँ। मैंने यहाँ पर चीज़ मिस प्रिंट मिस कर दी है, ध्यान नहीं दिया। सवाल देखते हैं, यदि एक मशीन समुचित ढंग से स्थापित की जाती है तो यह नब्बे परसेंट स्वीकार्य योग्य वस्तु बनाती है, करती है, उत्पादित करती है। यदि यह समुचित ढंग से स्थापित नहीं की जाती तो यह मात्र चालीस परसेंट स्वीकार वस्तु बनाती है। ठीक है, यहाँ तक हो गया था सवाल हमारा। इसके बाद थोड़ा सा मैंने पूर्व अनुभव यह दर्शाता है कि मशीन स्थापन अस्सी परसेंट समुचित है, ठीक है, अस्सी, अस्सी परसेंट समुचित है, ठीक है। यहाँ से थोड़ा सा इसके बाद यहाँ तक सही है, इसके बाद यहाँ से जो है वो सवाल जो है मिस हो गया हमारा, ठीक है।
सवाल जो है अगर मैं बात करूं आपसे समुचित ढंग, यहाँ से इतने के बाद, हाँ थोड़ा सा दो तीन लाइन है जो छूट गई हैं। अस्सी परसेंट समुचित है। यदि एक निश्चित स्थापन के बाद मशीन दो स्वीकार वस्तु बना उत्पादित करती है तो मशीन को समुचित ढंग से स्थापित होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको दो वस्तुओं के बारे में बात कर रहा है। यहाँ पर थोड़ा सा मैंने सवाल को मिस कर दिया है, आप लोग सवाल अच्छे से किताब से देखिएगा, आपके पास किताब होगी या फिर आपके पास फ़ोन में एप्लीकेशन होगी, उससे आप भी देख सकते हैं, ठीक है। सो दो वस्तु बनाता है तो दो वस्तु की बात कर रहे हैं और समुचित ढंग से स्थापित होने की, देखो यहाँ पर देखिए समुचित ढंग से स्थापित की जाती है तो ये नब्बे परसेंट, नब्बे परसेंट कह रहा है, और यदि समुचित ढंग से नहीं की जाती तो ये चालीस परसेंट कह रहा था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा सिंपली नब्बे परसेंट गुणे नब्बे परसेंट, ठीक है। और probability of A by E two कह रहा है हमको चालीस परसेंट गुणे चालीस परसेंट। दो वस्तुओं की बात कर रहा था ना, तो दो बार लेंगे। बात समझ में आ गई होगी। हमारे पास है कि हमारे पास एक भाई मशीन है, अब मशीन को हम सही से फिट कर पा रहे हैं तो वो, वो कह रहा है अस्सी परसेंट, और मशीन को सही से फिट नहीं कर पा रहे हैं तब वो कह रहा है बीस परसेंट है। अगर हमने मशीन को सही से फिट कर लिया तब कहता है कि उससे जो प्रोडक्ट निकलेगा, अगर हमने दो प्रोडक्ट की बात की, दो प्रोडक्ट की बात करें तो अगर जो प्रोडक्ट निकल रहा है वो नब्बे परसेंट सही हो रहा है तो नब्बे परसेंट गुणे नब्बे परसेंट, और अगर हमने मशीन को सही से फिट नहीं किया तब वो प्रोडक्ट हो, हो रहा है चालीस परसेंट सही, तो चालीस परसेंट चालीस परसेंट करके हमने दो बार ले लिया सिंपल। इस तरीके से हमको सवाल कह रहा था, ठीक है। तो ये बात आपको क्लियर रही होगी। देन आपसे कह रहा था कि आ, समुचित ढंग से स्थापित होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, ठीक है। आपसे ज्ञात क्या करने के लिए कह रहा है, मशीन की समुचित ढंग से स्थापित होने की प्रायिकता ज्ञात कीजिए, यानी ई वन के लिए आपसे निकालने के लिए कह रहा है। किसके निकालने के लिए कह रहा है आपको, ई वन के लिए निकालने के लिए कह रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर पहले हम ले लेते हैं Probability ऑफ ई वन जो है अस्सी परसेंट, यानी अस्सी बटे सौ point eight, probability of E two बीस परसेंट, बीस बटे सौ zero point two. Then probability of A by E one अगर हम ले रहे हैं जो कि हो रहा है नब्बे परसेंट नब्बे परसेंट करके नब्बे परसेंट गुणे नब्बे परसेंट, तो यहाँ से मिलेगा zero point nine multiply zero point nine probability of A by A by E two, A by E two हो रहा है चालीस परसेंट गुणे चालीस percent zero point four multiply zero point four, ठीक है। सो अभीष्ट प्रायिकता Probability of E one by A निकालना है, यानी probability of E one probability of A by E one upon probability of E one probability of A by E one plus probability of E two probability of A by E two. So यहाँ पर ई वन के लिए हमारे पास कितना होगा, पॉइंट एट कह रहा था, और A by E one point nine multiply point nine upon में यहाँ पर point eight multiply point nine point nine plus, और यहाँ पर ई टू के लिए जीरो दशमलव दो गुणे जीरो दशमलव चार गुणे जीरो दशमलव चार, ठीक है। सो यहाँ पर नौ इक्यासी आएगा, नौ गुणे नौ, और आठ का गुणा करेंगे इक्यासी में तो आठ एटी चौंसठ, आठ एकम आठ, तीन अंक पर दशमलव, जीरो पॉइंट सिक्स फोर एट यहाँ आएगा, सोलह दूनी बत्तीस यहाँ पर हो जाएगा तो जीरो पॉइंट जीरो थ्री टू, ठीक है। सो सिंपली हम इसको ऐड करने वाले हैं zero point six four eight and ये हो जाएगा जीरो चार चार आठ छः दशमलव जीरो, ठीक है। तो यहाँ पर probability of E one by A कितना हो जाएगा, छः सौ अड़तालीस बटे छः सौ अस्सी, और इसको हल कर रहे हैं तो probability of E one by A हो रहा है जीरो पॉइंट नाइन फाइव, ठीक है भाई। तो सवाल इम्पोर्टेंट हैं विविध उदाहरण के भी। उदाहरण नंबर सैंतीस में आपका जो दिया है, उदाहरण नंबर सैंतीस, अड़तीस और पैंतीस, तो ये तो इम्पोर्टेंट है ही है, और तैंतीस और बचा बत्तीस, बत्तीस, चौंतीस और तैंतीस, सो तैंतीस उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपका चौंतीस भी इंपॉर्टेंट है, पैंतीस बहुत इंपॉर्टेंट है, पैंतीस मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, छत्तीस भी इंपॉर्टेंट है और सैंतीस भी इंपॉर्टेंट है। तो इस विविध उदाहरण के सारे सवाल इंपॉर्टेंट है, अच्छे से ही देख लीजिएगा क्या होना है क्या नहीं होना है। जब भी बात होगी किस्मत की, भाग्य की, ये सारी चीज़ें मेहनत के आगे बौनी साबित हो जाएंगी, छोटी साबित हो जाएंगी, इनका कोई मूल्य नहीं रहेगा मेहनत के आगे। नरेंद्र वर्मा जी ने भी हमें यही बताया है कि अपने सपनों के पीछे भागो, अपनी मेहनत को उस हद तक जाओ ताकि आपकी जो किस्मत है, जो आपकी भाग्य है, वो बौने साबित हो सकें। कोने में बैठकर क्यों रोता है, यूं चुप चुप सा क्यों रहता है, आगे बढ़ने से क्यों डरता है, सपनों को बुनने से क्यों डरता है, तकदीर को क्यों रोता है, मेहनत से क्यों डरता है, झूठे लोगों से क्यों डरता है, कुछ खोने के डर से क्यों बैठा है, हाथ नहीं होते नसीब होते हैं उनके भी, तू मुट्ठी में बंद लकीरों को लेकर रोता है। भानु भी करता है नित नई शुरुआत, सांझ होने के भय से नहीं डरता है, मुसीबतों को देखकर क्यों डरता है, तू लड़ने से क्यों डरता है, किसने तुमको रोका है? तुम्ही ने तुमको रोका है। भर साहस और दम, बड़ा कदम, और इससे अच्छा कोई मौका नहीं मिलता है। तो इस प्रकार से यह वीडियो यहीं समाप्त होता है। उम्मीद है वीडियो आपको बहुत पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑल सेलेक्ट जरूर कर लीजिए ताकि जो भी नया वीडियो आपको मिले उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए और आप अपनी वीडियो लेक्चर के साथ, अपनी क्लास के साथ अपडेटेड बने रहें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। और अगर आप लाइव क्लासेस को ज्वाइन करना चाहते हैं, लाइव क्लासेस को अटेंड करना चाहते हैं तो हमारे एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप प्ले स्टोर में भी सर्च कर सकते हैं XPclasses, वहाँ से भी आप हमारी एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड करें। लाइव क्लासेस के साथ साथ वहाँ पर आपको फ्री पीडीएफ, नोट सॉल्यूशन और एक डेडिकेटेड व्हाट्सएप ग्रुप भी प्रोवाइड किया जाता है, ताकि जो भी कुछ आपका डाउट हो आप अपने डाउट को उस व्हाट्सएप ग्रुप के थ्रू पूछ सकते हैं और अपनी क्यूरी को सॉल्व कर सकते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को जरूर फॉलो करें। फेसबुक, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और ट्विटर के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएंगे। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, तो उनको आप फॉलो जरूर कर सकते हैं। वहाँ पर हमें मिलेंगे अगली वीडियो लेक्चर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।